मेरे चैनल में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे कि ये क्या है। तो कई लोगों का सवाल होता है कि tatari kya hai या नींबू का फूल या नींबू का सत, तो ये वही है। नॉर्मल आमतौर पे हलवाई लोग इसका उपयोग पनीर बनाने में करते हैं। जिस दूध को फाड़ना होता है तो उसके लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो कुछ लोग इसको टाटरी कहते हैं, कुछ लोग इसको नींबू का सत कहते हैं और कुछ लोग इसको नींबू का फूल भी कहते हैं। तो इसका उपयोग करने के लिए इसमें हमने थोड़ा पानी डाला है और बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी में ये हमें लिया है। तो इतना सारा दूध, जैसे भिगोना भर के दूध हम इसमें इसका पनीर बनाएंगे तो इतना काफ़ी है। तो इसको पानी में पहले घोल लेते हैं और दूध को गर्म कर लेते हैं। जब दूध अच्छी तरह से गर्म हो जाता है तो उसके बाद इसका उपयोग धीरे धीरे करके इसको इसके ऊपर डाल देते हैं। तो इसको हिलाना नहीं है, बस ऐसे ही इसको सिम पे करके छोड़ देना है और ये अपने आप ही इसका असर होने लगेगा। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा दूध फटने लग गया है। इसको बिल्कुल भी मत हिलाइए आप। तो ये देखिए थोड़ी देर बाद हम देख रहे हैं, चेक करें तो दूध का दही बन गया है। थोड़ी देर और इसको ऐसे ही पड़े रहने देंगे। इससे पनीर बहुत ही बढ़िया बनता है और सॉफ्ट बनता है। तो ये देखिए बिल्कुल पानी अलग हो गया है। तो अभी हम एक कपड़ा लेंगे और उसके नीचे इस तरह से एक भिगोना रख लिया है और ये पूरा जो पनीर इसको इसके अंदर डाल देंगे। इस तरह से आप एक बार पनीर बना के ज़रूर देखिए। सिरके से या नींबू से कई बार फटता नहीं है तो इससे बहुत जल्दी दूध फट जाता है। तो इस तरह से इसको लटका देंगे कुछ देर के लिए और फिर इस तरह से कोई भी आप बर्तन लीजिए या कुछ भी लीजिए जिससे इसको सिर्फ दबाना है कुछ टाइम के लिए। इसके ऊपर कुछ भी हैवी हम रख देंगे, कोई भी चीज़ आप रख सकते हो जो भी आपके पास हो। तो इस तरह से मैं इसकी एक प्लेट और रख के और इसके ऊपर ये लोहे का जो बट्टा होता है, पहले तकड़ी में यूज़ होता था तो वो मेरे पास पड़ा था तो मैं ये वो रख रही हूँ। तो इस तरह से अभी पाँच छः घंटे इसको ऐसे ही पड़ा रहने देंगे। तो ये देखिए जो पानी था उसके अंदर वो निकलने लग गया है। तो अभी पाँच छः घंटे हो गए हैं इसको। अभी हम देखते हैं कि पनीर हमारा रेडी हुआ या नहीं। तो ये देखिए पनीर हमारा रेडी हो गया है। अब आप इसकी किसी भी तरह से सब्ज़ी बना सकते हो, ये बिल्कुल सॉफ्ट बनेगा। ये देखने में एक बार ऐसे लगता है, लेकिन जब इसको हम सब्ज़ी में या गर्म करते हैं तो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है। तो मार्केट वाले पनीर से भी ज़्यादा अच्छा बनता है ये।